Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, काफ़ी दिन इंतजार करने के बाद एम्स ने बीएससी ऑनर्स नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए एग्जाम का टेंटेटिव शेड्यूल जारी कर दिया है। उन नीट एस्पिरेंट के लिए खुशी की बात यह है कि जिन स्टूडेंट के नीट में मार्क्स कम आ रहे हैं और वो एम्स के बीएससी ऑनर्स नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज में admission लेना चाहते हैं और उन्होंने एम्स के इन दोनों कोर्सेज के लिए अप्लाई नहीं किया था, वो अभी अप्लाई कर सकते हैं। एम्स ने दोबारा से बेसिक registration और फाइनल registration ओपन कर दिया है। अभी सभी नीट एस्पिरेंट ने अपने आंसर की से फाइनल स्कोर चेक कर ही लिया होगा। अगर आपके ड्रॉप ज़्यादा हो चुके हैं, मार्क्स भी कम आ रहे हैं और इस बार किसी न किसी course में admission लेना ही चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। आप एम्स की एग्जाम देकर इसमें सिलेक्शन ले सकते हैं। इसमें girls candidate BSc honours nursing में admission ले सकते हैं और बॉयज़ और गर्ल्स पैरामेडिकल कोर्सेज में admission ले सकते हैं। एम्स के बीएससी ऑनर्स नर्सिंग के लिए बॉयज़ कैंडिडेट एलिजिबल नहीं हैं। इन कोर्सेज के लिए दिसंबर 21 में एग्जाम होगा, तो आप दिसंबर तक अच्छी तैयारी करके admission ले सकते हैं। अभी एक बार इसका हम नोटिस देख लेते हैं। तो एम्स ने अपने वेबसाइट AIIMS exams dot A C dot in पर ये नोटिस डाल रखा है, तो आप ये चेक कर सकते हैं। इसमें reopening of registration for BSc honours nursing and BSc paramedical courses 21 session के लिए ये नोटिस डाला हुआ है। इसमें सबसे पहले लिखा है कि जिन कैंडिडेट ने पहले अप्लाई कर रखा है इस course के लिए, यानी कि फाइनल registration कर रखा है fees पे करके, वो अपना एग्जाम सिटी चेंज कर सकते हैं लॉगिन करके। जिन्होंने नहीं किया है वो फ्रेश registration कर सकते हैं। तो इसमें जो फ्रेश registration की डेट है, वो बेसिक registration की जो डेट है वो 23 अक्टूबर से लेकर के 29 अक्टूबर शाम 5 बजे तक है। यानी कि बेसिक registration आप 29 अक्टूबर शाम 5 बजे तक कर सकते हैं। जो इसका फाइनल स्टेटस होगा कि आपका बेसिक registration एक्सेप्ट हुआ या रिजेक्ट हो गया, ये आपको देखने को मिलेगा 31 अक्टूबर 21 को। इसके बाद एम्स के कोड जनरेट होंगे इन दोनों कोर्सेज के लिए, फाइनल registration होगा, fees का यहाँ पर पेमेंट होगा और आप इसमें सिटी चॉइस कर सकते हैं। तो इसकी डेट होगी फर्स्ट नवंबर से लेकर के 8 नवंबर शाम पाँच बजे तक, यानी कि एट नवंबर शाम पाँच बजे तक आप फाइनल registration कर सकते हैं। अब इसमें इसका जो बीएससी ऑनर्स का फाइनल registration हुआ है, ये एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, इसका स्टेटस आपको देखने को मिलेगा 15 नवंबर 21 को। इसके बाद में अगर इसमें कोई कमियां रह गई, फॉर्म रिजेक्ट हो गया, तो उसके सपोर्टिंग में आप डॉक्यूमेंट्स भेज सकते हैं, वो 18 नवंबर 21 शाम पाँच बजे तक भेज सकते हैं। इसके बाद जो इसका टेंटेटिव डेट है अपलोडिंग एडमिट कार्ड का, वो है लास्ट वीक ऑफ नवंबर 21। इसके बाद जो टेंटेटिव शेड्यूल है एग्जाम का, यानी कि एग्जाम कब हो सकती है, होगी इन दोनों कोर्सेज के लिए, बीएससी ऑनर्स नर्सिंग और पैरामेडिकल के लिए, तो वो फर्स्ट वीक दिसंबर में हो जाएगी। फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर 21 में ये एग्जाम हो जाएगी। इसमें नीचे ये इंपॉर्टेंट्स दिए गए हैं। इसमें लिखा है कि कैंडिडेट ने अगर पहले registration कर रखा है तो उसको दोबारा registration करने की आवश्यकता नहीं है। fees पेड कर रखा है तो उसको दोबारा अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन वे सिटी ऑफ एग्जामिनेशन का रीचॉइस कर सकते हैं। यानी कि आपने एग्जाम सिटी दूसरा फिल कर दिया है और आप अभी दूसरी जगह एग्जाम देना चाहते हैं, जो सिटी है उनको आप चेंज कर सकते हैं। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी और स्टूडेंट के लिए ये काफ़ी स्टूडेंट के लिए खुशी की बात भी थी, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट अभी स्कोर देखने के बाद में ये सोच रहे होंगे कि अगर हम एम्स का फॉर्म फिल कर देते बीएससी नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए तो वो हमारे लिए अच्छा होता। तो एम्स ने ये अपॉर्चुनिटी दे दी है। अभी आप इसका फॉर्म फिल करके अच्छी तैयारी करके दिसंबर में एग्जाम देके इन कोर्सेज में admission ले सकते हैं। बाकी इन कोर्सेज के लिए अप्लाई कैसे करना है, कैसे आपने बेसिक registration करना है, कैसे फाइनल registration करना है, इन सब का वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, तो आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। ये पहले जब फॉर्म ओपन हुए थे तब मैं इस प्रकार का वीडियो बना चुका हूं। तो ये एक अच्छी खुशी की बात है कि आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।